मुसल्मानों का नया खुदा दोस्तों ये बात में क्यूं किये रहा हूं वह आपको ये वीडियो देखते ही समझ में आ जाएगा तब तक जुड़ रहें इस वीडियो के साथ दोस्तों एक सोचल मेडिया पर खुब तिसी वीडियो वैरल हुई है कि आपने वह देखा अगर नहीं देखा तो सबसे पिले मैं आपको वीडियो दिखा देता हूं देखिए आप दोस्तो किसी को ये वीडियो देखकर समझ में नहीं आया है कि इस वीडियो में आकर हो कह रहा है दोस्तो आपकी जानकादी के लिए मैं बता दू एक दरगा है जहां पर किसी ओलिया की मूर्ती बनाई गई है और उस मूर्ती को नहलाया दुलाया जा रहा है और उस दरगा में रखा गया है अब दोस्तों आप समझ ही सकते हैं कि किसी मूर्ती को दरगा पर रखना अब इससे क्या होगा धीरे धीरे वहाँ पर लोग जाएंगे फिर उस मूर्ती को सजदा भी करेंगे, इनसे मांगना भी शुरू करेंगे तो फिर उन्होंने अल्लाह में और इन ओलिया की जो बुत जो बनाए गए हैं, इनमें फरक की क्या छोड़ा, यानि मुसलमान और गेर मुसलमानों में इन्होंने क्या फरक छोड़ा कोई भी नहीं, अब कमेंड में कुछ आके बोगेंगे, अरे रजा भाई, तुम तो दर्गाओ के खिलाफ हो, तुम तो ऐशा बोले, तुम तो ऐसा बोले, अरे भाई, मैं किसी भी चीज के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन जो तुम ये हराम काम कर रहे हो, मैं इसके खिलाफ हूँ, अब तुम ही बताओ, दर्गाओ पर जाके तुम मांगते हो, चलो तुम तुमारा सबका अपना अकीदा है, लेकिन सबसे पहले तो दोस्तों, मैं आपको बता दूँ कि अल्ला के साथ हम किसी को भी शरीक ना करें, अब इसमें क्या हो रहा है, कि मूर्ती बनाए गई है, अब जीरे-दीरे क्या होगा, कि इससे लोग मांगने भी लगेंगे, साजदा भी करेंगे, जैसे कि दरगाओ पर जाके करते हैं, तो मूर्ती के सामने भी करेंगे, अब कोई अगर गेर मुसल्मान ये सारी चीज़े हरकती ये सब देखेगा तो क्या सोचेगा फिसारा अरे ये तो मुसल्मान खुदी मूर्ति पूजा करने लग गए तो अब जो इसलाम कुबूल करने वाला भी होगा तो उसके दिल में ये आएगा यार ये मुसल्मान खुदी मूर्ति पूजा कर रहे हैं तो इससे बड़ी हमारा धर्म है तो मतलब हमारा धर्म सही है क्या impact पड़ेगा गेर मुसल्मान पर जरा इसको सोचिये इसलाम कुबूल कर सकता है हर्गिस नहीं मेरे दोस्तों अल्ला के साथ हम किसी को भी शरीक नहीं कर सकते ए अगर आज हमने इसे नहीं रोखा तो हर दरगाओं पर उनकी ओलियाओं की मूर्ती बना दी जाएगी और नाउज बिल्ला कहीं ऐसा नहों कि मुसल्मान ही बुद्परस्त हो जाए